दोस्तों, क्या आप भी चाहते हो कुछ इस प्रकार का हैप्पी एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो क्रिएट करके किसी के भी एनिवर्सरी में विश करना, तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को सिखाऊंगा इस तरह का आपको एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो किस तरह से क्रिएट करना है। इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन का जरूरत पड़ेगा। एप्लीकेशन का नाम है काइनमास्टर। अगर दोस्तों आप लोग ये वाला वीडियो खुद से क्रिएट करना चाहते हो तो आपको वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना होगा। अगर दोस्तों आप लोग मेरे से अगर कोई भी वीडियो एडिटिंग क्रिएट करवाना चाहते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट या इंस्टाग्राम पर ज़रूर मैसेज करना, या दोस्तों आप लोग इस नंबर पर भी कांटेक्ट कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, काइनमास्टर ऐप को ओपन करना है। काइनमास्टर ऐप ओपन करने के बाद आपका काइनमास्टर का इंटरफेस आपको कुछ इस प्रकार का दिखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आपको न्यू प्रोजेक्ट में क्लिक करके आपको सिलेक्ट करना है यहाँ पर आपको सिक्सटीन टू नाइन। उसके बाद आपको नीचे क्रिएट में क्लिक करना है और एक बार आपको बैक आ जाना है। आपको यहाँ पर लेफ्ट साइड के मिडिल में सेटिंग ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आपको नीचे एडिटिंग में आना है। एडिटिंग में आने के बाद आपको ऊपर फोटो ड्यूरेशन जो है आपको फोर सेकंड पर रखना है और आपको नीचे डिस्प्ले मोड आपको कर लेना है फुल स्क्रीन और आपको नीचे ट्रांजैक्शन ड्यूरेशन को वन पॉइंट फाइव सेकेंड। उसके बाद बैक आ जाने के बाद यहाँ पर आपको जो मीडिया ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर जाके आपको दस से बारह फोटो आपको ऐड कर लेना है। तो फोटो ऐड करने के बाद आपका वीडियो का इंटरफेस आपको कुछ इस प्रकार का दिखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में आ जाना है। फोटो में क्लिक करके आपको पेन एंड जूम के ऑप्शन में जाना है। अगर फोटो ऐड करने के बाद आपका फोटो का साइज कुछ इस प्रकार से अगर आ रहा है तो आपको फोटो में क्लिक करके पेन एंड जूम के ऑप्शन में जाके आपको डबल लाइन में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस प्रकार से आपका फोटो फ्रेम में फुल एडजस्ट हो जाएगा। जैसे कि दोस्तों आप लोग देख रहे हो मैं वीडियो के एंड तक सभी फोटो को एडजस्ट कर चुका हूँ। उसके बाद आपको वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में आके आपको फोटो में क्लिक करके आपको पेन एंड जूम के ऑप्शन में फिर से जाना है, आपको डबल लाइन हटा लेना है। उसके बाद आपको एंड पोजीशन में क्लिक करके आपको एंड पोजीशन कुछ इस प्रकार से थोड़ा आपको जूम करना है। सभी फोटो में आपको डबल लाइन हटा लेना है और सभी फोटो का एंड पोजीशन आपको कुछ इस प्रकार से थोड़ा थोड़ा आपको जूम कर लेना है, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। जूम करने के बाद आपको आ जाना है वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में। तो मैं सभी फोटो को एंड पोजीशन जूम कर चुका हूं। उसके बाद आपको वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में आके आपको प्लस वाला आइकन में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ए वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट को आपको ऐड करना है। दोस्तों यहाँ पर आपको पाँच से छः ट्रांजैक्शन इफेक्ट मिलेगा आपको। दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले जीरो थ्री को आपको सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद आपको जो नेक्स्ट प्लस वाला आइकन है उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस बार आपको फोर्थ नंबर को सिलेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको एक से लेकर छः तक आपको ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको सभी प्लस वाला आइकन में कुछ इस प्रकार से आपको ऐड कर लेना है, ठीक है। अगर दोस्तों आपका काइनमास्टर में ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट अगर नहीं है तो इसको डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले प्लस वाला आइकन में आपको जाना है।
जाने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको नेट ऑन कर लेना है, ठीक है। नेट ऑन करने के बाद आपको यहाँ पर आपको मिलेगा होम आइकन, ठीक है। होम आइकन में जैसे जाने के बाद आपको यहाँ पर सर्च का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पर आपको सर्च ऑप्शन में आ जाना है। आ जाने के बाद जो भी ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको डाउनलोड करना है आपको दोस्तों यहाँ पर ट्रांजैक्शन इफेक्ट का नाम ठीक से देख लेने के बाद जैसे सर्च करोगे आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा और डाउनलोड करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से वीडियो के एंड तक आपको ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं फटाफट से ऐड कर लेता हूँ, उसके बाद दोस्तों मैं आप सभी को दिखाता हूँ। ट्रांजैक्शन इफेक्ट सभी फोटो में ऐड करने के बाद आपका वीडियो का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का दिखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आपको फोटो में क्लिक करना है और फोटो में क्लिक करने के बाद आपको जो फोटो का ड्यूरेशन है आपको कुछ इतना दूर तक आपको कमा लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको चले जाना है एंड पोजीशन में और एंड पोजीशन का फोटो का लेंथ करीब थर्टी सेकेंड के आसपास रख के इसको आपको राइट साइड ट्रिम करना है। उसके बाद आपको इस एरो में क्लिक करके आपको इस वीडियो को सेव एस करना है, जो कि मैं पहले से ही इस वीडियो को सेव एस कर चुका हूं। तो वीडियो सेव हो जाने के बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के यहाँ पर आपको क्या करना है, जो ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपने ऐड किया था इसको आपको चेंज करना है। मतलब दोस्तों आपको वेब वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट चेंज करके आपको फन ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको जीरो थ्री को सिलेक्ट करना है कुछ इस प्रकार से वीडियो के एंड तक, ठीक है। तो मैं फटाफट से कर लेता हूँ। तो वीडियो के एंड तक ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको ऐड करने के बाद वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में आ जाना है। आ जाने के बाद यहाँ पर आपको फोटो में क्लिक करके आपको सभी फोटो का विग्नेट कुछ इस प्रकार से आपको ऑन कर लेना है, ठीक है, एक एक करके। विग्नेट ऑन करने के बाद स्टार्टिंग पोजीशन में आ जाने के बाद आपको लेयर ऑप्शन में जाके यहाँ पर आपको इफेक्ट ऑप्शन में क्लिक करना है और बेसिक इफेक्ट में जाके ब्लर वाला इफेक्ट को ऐड करना है और ब्लर को वीडियो के चार इस तरह से ब्लर कर लेना है और सेटिंग ऑप्शन में जाके इसका लेंथ थ्री रखना है। उसके बाद आपको इस ब्लर को कर लेना है वीडियो का एंड तक। आपको आ जाना है वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में, लेयर ऑप्शन में जाके आपको सिलेक्ट करना है मीडिया ऑप्शन। उसके बाद यहाँ पर आपको हैप्पी एनिवर्सरी वाला टेम्पलेट वीडियो को ऐड करना है। टेम्पलेट वीडियो आपको किस तरह से डाउनलोड करना है आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। टेम्पलेट वीडियो ऐड करने के बाद आपको स्प्लिट स्क्रीन में जाके इसको फिल स्क्रीन करना है और आपको थोड़ा नीचे मिलेगा ब्लेंडिंग ऑप्शन, इस पर क्लिक करके आपको स्क्रीन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको लेयर ऑप्शन में जाके मीडिया ऑप्शन में क्लिक करना है और आपको एक्सपोर्ट किया हुआ वीडियो को ऐड करना है जो आपने काइनमास्टर काइनमास्टर से एक्सपोर्ट किया था। और वीडियो को लेने के बाद इस प्रकार से थोड़ा साइज छोटा करके आपको रोटेट करना है और रोटेट करने के बाद यहाँ पर आपको टेम्पलेट के बॉर्डर मुताबिक इसको आपको जूम करना है। उसके बाद थ्री डॉट में क्लिक करके इसको सेंड टू बैक को ऐड कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे मिलेगा क्रॉपिंग ऑप्शन, आपको इस साइड क्रॉप करना है जो साइड फ्रेम से थोड़ा बाहर हो रहा है, ठीक है। आपको अच्छे तरीके से इस प्रकार से आपको क्रॉप कर लेना है। क्रॉप करने के बाद लेयर ऑप्शन में जाके मीडिया ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है और आपको एक फ़ोटो को ऐड करना है, ठीक है। कोई भी एक फ़ोटो को आपको ले लेना है। लेने के बाद आपको यहाँ पर क्रॉपिंग ऑप्शन में जाके मार्क्स ऑन करना है, शेप्स में जाके गोल वाला शेप्स को ऐड करना है और शेप्स को थोड़ा ऊपर इस प्रकार से कर लेना है और फोटो को इस प्रकार से थोड़ा आप जूम भी कर सकते हो।
उसके बाद आपको यहाँ पर जो आपको गोल वाला फ्रेम दिख रहा है, इस फ्रेम के ऊपर आपको बहुत ही अच्छे से आपको इस फोटो को बैठाना है और थ्री डॉट में क्लिक करके सेंड टू बैकवर्ड कर लेना है। सेंड टू बैकवर्ड करने के बाद दोस्तों फोटो को आप थोड़ा मूविंग कर सकते हो कुछ इस प्रकार से, ठीक है। थोड़ा एडजस्ट कर लेना है इस प्रकार से। उसके बाद आपको इस फोटो का लेंथ कर लेना है वीडियो के एंड तक। वीडियो के एंड तक करने के बाद आपको आ जाना है वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में। लेयर ऑप्शन में जाकर टेक्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है और जिस मंथ में दोस्तों एनिवर्सरी है इस प्रकार से आपको मंथ का नाम लिख लेना है और डबल ए में जाके आपको ये वाला टेक्स्ट स्टाइल को सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ठीक जगह पर आपको अच्छी तरीके से इस प्रकार से आपको बैठा लेना है और बैठा लेने के बाद आपको इस टेक्स्ट को भी आपको वीडियो के एंड तक आपको ले चले जाना है कुछ इस प्रकार से, ठीक है। उसके बाद स्टार्टिंग पोजीशन में आके आपको लेयर ऑप्शन में जाके हैंड राइटिंग में आना है और आपको रेड कलर को आपको सिलेक्ट करके आपको वाइट कलर चूज़ कर लेना है, ठीक है। आपको राइट क्लिक करना है और बॉर्डर को थोड़ा आपको बोल्ड कर लेना है और पेन पे क्लिक करके आपको सर्कल वाला बना लेना है और सर्कल को कुछ इस प्रकार से आपको बना लेना है ड्राइंग। और उसके बाद आप जिस डेट में यहाँ पर एनिवर्सरी उस डेट को इस प्रकार से मार्क कर लेना है। उसके बाद आपको कर लेना है इस सर्कल को वीडियो के एंड तक है, जो कि आपको लेयर ऑप्शन में जाके आपको टेक्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है और जिसके नाम से वाला वीडियो एडिट कर रहे हो दोस्तों उसका नाम आपको कुछ इस प्रकार से आपको लिख लेना है, ठीक है। तो नाम लिखने के बाद आपको यहाँ पर फिर से टेक्स्ट स्टाइल में जाना है और इसको आपको थोड़ा चेंज कर लेना है जो टेक्स्ट स्टाइल आपको रखना है। और रखने के बाद इसको थोड़ा आपको जूम कर लेना है। जूम करने के बाद आपको जहाँ ठीक लगे वहाँ पर आपको अच्छे तरीके से बैठे लेना है। बैठाने के बाद आपको वीडियो के एंड तक आपको इसको ले चले जाना है। ले जाने के बाद आपको आ जाना है वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में। इस बार आप वीडियो को प्ले करके देखोगे तो वीडियो आपका बहुत अच्छा दिखने को मिलेगा। अगर दोस्तों आपको इस प्रकार का वीडियो एडिटिंग क्रिएट करने में अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही था। अगर इस वीडियो को आप सभी को अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। तो मिलते हैं दोस्तों एक न्यू इंटरेस्टिंग न्यू वीडियो के साथ। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही था।